हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Sports Hour पे। मैं हूं आपके साथ सपना दानू। क्या ipl 2024 नहीं खेल पाएंगे अफगानिस्तान के खिलाड़ी? आखिर क्या है वजह? Afghanistan cricket team ने जिस तरीके से तरक्की की है, खिलाड़ियों ने मेहनत की है, उसका नतीजा हमें वर्ल्ड कप 2023 में देखने को मिला था। अफगानिस्तान ने बेहतरीन तरीके से प्रदर्शन कर इंग्लैंड, पाकिस्तान और श्रीलंका जैसी टीमों को हार का सामना करवाया था। लेकिन अब ऐसा क्या हुआ कि इन अफगानिस्तान के खिलाड़ियों का ipl 2024 में खेलना मुश्किल लग रहा है। दरअसल ipl 2024 के लिए अफगानिस्तान के 5 खिलाड़ियों को अलग अलग टीमों ने रिटेन किया है। नवीन उल हक को लखनऊ सुपर जायंट्स ने, Fazal Haq Farooqi को सनराइजर्स हैदराबाद ने, रहमानुल्लाह गुरबाज को kkr ने, राशिद खान को गुजरात ने, नूर अहमद को गुजरात ने। और बात करें उन 3 खिलाड़ियों की जिन्हें ipl 2024 के लिए हुए मिनी ऑक्शन में खरीदा गया है। अजमतुल्लाह उमरजाई गुजरात ने खरीदा, Mujeeb Ur Rahman को kkr ने खरीदा, मोहम्मद नबी को मुंबई इंडियंस ने अपनी टीम में शामिल किया। लेकिन अब इन खिलाड़ियों के ऊपर ipl 2024 का खतरा मंडरा रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि Afghanistan cricket team ने 3 खिलाड़ियों के ऊपर बड़ा एक्शन लिया है। इन 3 खिलाड़ियों में नवीन उल हक, Mujeeb Ur Rahman और Fazal Haq Farooqi का नाम शामिल है। अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपने इन 3 खिलाड़ियों को नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं दिया है, जिसकी जानकारी खुद अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने दी। इन खिलाड़ियों ने 1 जनवरी से ACB के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से मुक्त होने की मांग की थी और उसके बाद ही अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने 2024 के लिए इन तीनों खिलाड़ियों के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में देरी करने का फैसला किया है। साथ ही इस मामले की पूरी तरह से जांच कराने के लिए एक समिति का गठन भी किया गया है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड का ये फैसला आना कोई गलत बात नहीं है। इन खिलाड़ियों ने अपने देश से पहले खुद को रखा है और लीग मुकाबलों में ज्यादा दिलचस्पी जताई है। और इस बारे में ACB ने भी खुद जानकारी देते हुए कहा कि इन खिलाड़ियों का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पर साइन नहीं करने का आग्रह कमर्शियल लीग्स में भाग लेना है और अपने देश यानी अफगानिस्तान के लिए खेलने से ज्यादा अपने आप को पहले रखने का नतीजा है, जो कि एक खिलाड़ी के तौर पर ये राष्ट्रीय जिम्मेदारी है जो खिलाड़ियों ने नहीं निभाई। इस कारण अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इन खिलाड़ियों के खिलाफ इस तरह का एक्शन लिया है।
अब इन सभी चीज़ों को देखें तो Naveen Ul Haq, Mujeeb Ur Rahman और Fazal Haq Farooqi का ipl 2024 में खेलना मुश्किल लग रहा है। हालांकि अभी ipl 2024 में ये खेलेंगे या फिर नहीं, उस बारे में कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आई है। फिलहाल अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड का ये फैसला इन खिलाड़ियों से जुड़ी फ्रेंचाइजी के लिए एक झटका हो सकता है। अब देखना होगा आगे क्या कुछ होता है। बहरहाल आपका अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इस फैसले को लेकर क्या कुछ कहना है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपने अब तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलें।